वही।
वो दीनी प्रोग्राम तब भी नाच करता है, दुनिया प्रोग्राम में तब भी नाच करता है।
हाँ, वो पहले गाना वो पहले गाना गाया उसने।
अच्छा।
हाँ हाँ, वो, वो विनोद खन्ना मर गया ना अभी, वो अभी जो प्रोग्राम आ रहा था उसका।
इफ्तार में?
नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। वक्फ़े में जाने से पहले मुफ्ती साहब बयान फरमा रहे थे कि मुंह भर क़े अगर हो तो उससे रोज़ा टूट जाता है। तो मुफ्ती सज्जाद साहब, मैं आपसे पूछना चाहूँगा, मुंह भर क़े से मुराद क्या है और उसकी क्वांटिटी कितनी होना चाहिए और किस तरीक़े से जो है इसको बयान करेंगे आप?
देखें, मुंह भर कै का माना ये है कि अगर ऐसी कै हो जिसको बिला तकल्लुफ़ ना रोका जा सके, अगर रोकने की कोशिश भी करे तो ना रुक सके, फिर भी निकल आए तो उसको कहते हैं मुंह भर कै। तो ऐसी सूरत में अगर वो कै करता है तो ऐसी सूरत में उसका रोज़ा जो है वो फासिद हो जाएगा। अगर किसी को कै हुई और वो मुंह भर ना थी तो ऐसी सूरत में उसका रोज़ा तो ना टूटेगा, लेकिन अगर उसने एक चने के बराबर भी निकल गया, उसको नीचे उतार लिया अलग से, तो ऐसी सूरत में उसका रोज़ा फासिद हो जाएगा, टूट जाएगा। और इसी तरह अगर किसी को कै हुई और उसने कसदन की, कसदन कै की और वो मुँह भर हो गई और उस कै के अंदर जो है वो खाना, पानी या कड़वा पानी या खून वगैरह आया, तो ऐसी सूरत में भी उसका रोज़ा फासिद हो जाएगा।
ठीक है। मुफ्ती साहब, अभी मैं एक सवाल देता चलूँ, उसके साथ फिर आप बयान कर दीजिएगा।
इसी हवाले से मैं एक
मुफ्ती साहब ने बनाया बताया कि चने के बराबर भी अगर अंदर ले लिया तो क्या ऐसी सूरत में, यानी अगर किसी को अचानक जो है वो कै हो गई और तो क्या करना चाहिए उस वक्त? फ़ौरन उसको मुंह को जो है वो पानी से वॉश वॉश कर लिया।
करना सेकंड ये है कि ये जो चने, आधे चने के बराबर बात है, तो ये है वो चीज़ जो हम खारिज से दाखिल कर रहे हैं।
ठीक है। अच्छा।
जब एक चीज़ आ गई ना मुंह में, अब वो समझे बाहर आ गई है, ठीक है, अब आप उसको वापस जब अंदर लेके जा रहे हैं तो ऐसा ही इसे बाहर से उठा के खा रहे हैं। इसलिए कहा जिसका आंसू बहा और वो आंसू जो है वो कतरा वो उसके हलक में चला गया, अंदर गया, जायका महसूस करो तो टूट जाएगा। इस तरीके से बारिश जो है वो मुंह में चली गई और उसने महसूस किया कि गया तो रोज़े को तोड़ेगी। इसलिए जो है वो अपनी एहतियात करनी चाहिए, एहतियात। सेकंड में एक हदीस सुनाना चाहूँगा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी प्यारी रहनुमाई फरमाई अपने उम्मतियों की, चूँकि वो गमख्वार आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर मौके पर अपने उम्मतियों पर करम फरमाते हैं। तो फ़ुक़हा फरमाते हैं कि बाज़ औक़ात जब रोज़े में क़ै हो जाती है तो लोग परेशान हो जाते हैं, बल्कि बाज़ तो ये समझते हैं कि रोज़ा में जो ख़ुद ब खुद क़ै हुई तो भी रोज़ा टूट जाता है, हालांकि ऐसा नहीं है। चुनांचे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस हज़रत सय्यदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला से मरवी है कि हुज़ूर सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसको माह Ramzan में खुद ब खुद कै आई तो इसका रोज़ा ना टूटा,
अच्छा।
और जिसने जानबूझकर कै की तो इसका रोज़ा टूट गया।
मुझ जानबूझ के कै
एक और मकाम पे इरशाद फरमाया, जिसको खुद ब खुद कै आई इस पर कज़ा नहीं, और जिसने जानबूझकर कै की वो रोज़ा की कज़ा करे। जानबूझकर कै करने से डॉक्टर साहब आप बेहतर समझते हैं, आप डॉक्टर हैं, बाज़ औक़ात ऐसी सूरत होती है कि मतली जो है ना बार बार परेशान कर रही होती है, तो अजीब सा मतलब जायका मुंह में आ रहा होता है, डकार आ रही होती हैं, जब तक कोई चीज़ निकलेगी नहीं तो जब तक वो सुकून नहीं होता, मतलब तो वो वो ख़ुद भी ये चाहता है कि किस तरीके से कै हो जाए, तो चाहे वो उंगली को उसने हलक में दाखिल किया या कोई और ऐसी चीज़, तो ये वो खुद ब खुद रोज़े को तोड़ने वाले काम कर रहा है।
ठीक है।
इस तरीके से उसने उल्टी खुद की जानबूझकर, तो वो रोज़े को तोड़ देगी।
अच्छा मुफ्ती साहब, मेरे इसी सवाल को मैं मज़ीद डिफाइन पूछना चाहूँगा आपसे। रोज़े रोज़े की हालत में मिसवाक अगर की जाए तो मिसवाक जो है उसके जो रेशे जो हैं वो दांतों के दरमियान रह जाते हैं। अक्सर बेशतर मिसवाक करने के बाद आपको कुल्ली करते हैं, फिर भी आपको बाद में फ़ील होता है कि उसके रेशे जो हैं वो रह गए हैं अंदर की तरफ। और इसी तरीके से मसलन हम जब वज़ू के दरमियान कुल्ली करते हैं और पानी जो है वो नरखरे के अंदर लेके जाते हैं तो गार्गिल के दरमियान जो है वो पानी अंदर जाने के चांसेस भी होते हैं, उस सूरत में आप क्या कहेंगे?
सर रोज़े की हालत में याद रखें गरगरा करना मना है कि रोज़े को तोड़ देगा, चांस नहीं होते, यकीनी तौर पर पानी चला जाता है।
अच्छा।
जब कोई इस तरह करता है, पानी अंदर लेता है, तो वो पानी जाता ही जाता है अलग से नीचे, इसलिए वो तो मना है, कुल्ली करने का हुक्म है। सेकंड, मिसवाक करना रोज़े में खुद सुन्नत मुबारका से साबित है, तो वो जायज़ है, मिसवाक सुन्नत है।
बेशक।
वो जिसके रेशे रह जाएं ऐसा मिसवाक करना ही नहीं चाहिए। यूँ समझे कि वो मिसवाक शायद एक्सपायर हो रहा है अगर उसके ज़्यादा से ज़्यादा रेशे निकल रहे हैं, वरना सही लकड़ी जो है मिसवाक की वो इस तरह टूटती नहीं है बार बार के उसके दांतों में रेशे फंस जाएं, तो उससे तो एहतियात करनी चाहिए।
ठीक है। मुफ्ती साहब, हम देखते हैं कि बहुत से ऐसे पेशेंट हैं जो जिनको कब्ज़ या कॉन्स्टिपेशन रहती है और ऐसी सूरत में अगर वो रोज़े की हालत में उनको स्टूल पास हुआ और सम टाइम ऐसा भी होता है कि उससे ब्लीडिंग भी हो जाती है और सम टाइम मैसिव ब्लीडिंग हो जाती है, बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है जिसको रोकने के लिए या तो और या इतना शदीद पेन होता है कि उनको मेडिसिन यूज़ करना पड़ जाती है, और ऐसी सूरत में क्या हुक्म है रोज़ा?
जब ब्लीडिंग से तो रोज़ा नहीं टूटेगा, ठीक है ना, मगर जब मेडिसिन लेंगे तो रोज़ा टूट जाएगा।
अच्छा, अच्छा।
दवाई जब लेंगे तो रोज़ा टूट जाएगा। वैसे अगर वो रोज़ा पेशाब की हालत में या बड़े पेशाब की हालत में खून आया तो रोज़े को नहीं तोड़ेगा।
ठीक है, क्योंकि मुझ सब कॉन्स्टिपेशन के जो पेशेंट होते हैं जब वो स्टूल पास करते हैं तो वो बहुत ज़्यादा एक तो पेनफुल होता है, और जब किसी को पाइल्स हो जाए या हेमरॉयडल जब पेन्स स्टार्ट हो जाते हैं तो वो बहुत ज़्यादा जो है एक एक्यूट कंडीशन में जो है वो सामने की तरफ आते हैं, और उस टाइम पे अगर मेडिसिन ना ली जाए तो मुस्तकिल आप तड़पते रहते हैं। तो ऐसी सूरत में क्या वो रोज़ा दोबारा रखेगा या उसे आप?
ऐसी सूरत में शरीयत मुतहरा तो इजाज़त देती है कि वो चूँकि इस शदीद तरीन तकलीफ़ में है तो इस तकलीफ़ को अपने से दूर करने के लिए दवाई ले सकता है। अब वो इस रोज़े की कज़ा करेगा।
अच्छा मुझ सब कज़ा, क्योंकि सम टाइम तो ऐसा होता है कि किसी को अचानक जो है वो एक्यूट कंडीशन फेस में जो है वो कॉन्स्टिपेशन हुई और ठीक हो गई तो वो उसने कज़ा निकाल ली, लेकिन कुछ पेशेंट ऐसे हैं जो बहुत क्रॉनिक हैं, बहुत अरसे से हैं और समझ लें कि उनके 10 साल 20 साल से उनके साथ चल रही है, लेकिन अब यह है कि आप ये भी नहीं कह सकते कि ड्यूरिंग रोज़े की हालत में अगर उनको दोबारा से स्टूल हुआ तो उस सूरत में फिर उनको रोज़ा ब्रेक करना तोड़ना पड़ जाएगा, तो क्या आप उनको शरीफ फ़कीर कह सकेंगे?
शरई
यानी ऐसा शख्स जो रोज़ा नहीं रख सकता।
हाँ, उसे शेख फ़ानी कहते हैं। तो वो वो शख्स जिसमें इस्तिताअत ही नहीं होती कि वो रोज़े को रख सके तो वो फ़िदिया देगा, ठीक है ना।
अच्छा,
मगर जब भी इसको ताकत होगी, उस मर्द या उस औरत को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जनाब से ऐसी सेहत मिलेगी कि वो रोज़ा रख सके तो उसे रोज़ा रखना पड़ेगा, और अगर ना हुई तो ये जो फ़िदिया इसने दिया है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल ये इसे काम आएगा।
ठीक। नाज़रीन प्रोग्राम में हमारे साथ एक कॉलर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम।
जी, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं?
मैं मोहम्मद अकरम कराची से बात कर रहा हूँ। सर मेरा एक मसला ये है कि मैं रोज़े रखता हूँ लेकिन मैं असल अफ्यून का इस्तेमाल करता हूँ और जब ये छोड़ ये, जब ये छोड़ देता हूँ तो मेरी हालत ख़राब हो जाती है।
किसका? अच्छा।
अब मिसाल के तौर पर अपना ये तरावी के बाद मैंने ली है तो उसका असर सुबह तक रहता है।
अच्छा,
तो ऐसी हालत में अब ये बताइए कि वो मेरा रोज़ा होता है या नहीं होता है?
क्या चीज़?
ठीक है, बहुत शुक्रिया अकरम साहब। प्रोग्राम जी
वो दूसरा ये कि क्यू TV क्यू TV के ऊपर भी एक सवाल ऐसा ही आया था जो कि मनशियात या अफ्यून इस्तेमाल करते हैं तो उन्होंने कहा था कि वो नमाज तो हो जाती है।
ठीक है, बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम देखते रहिए, इंशाअल्लाह शामिल करते हैं। मुफ्ती साहब,
सवाल क्या है समझ में नहीं आया।
ये अफ़ीम इस्तेमाल करते हैं, नशा करते हैं, और इनका ये था कि मैं अगर
हम्म।
तरावी के बाद इन्होंने अफ़ीम को इस्तेमाल किया तो क्या अगर उसका नशा मुझ पर रोज़े के बाद यानी सहरी के वक्त के बाद भी रहा तो ऐसी सूरत में मेरा रोज़ा कायम रहेगा या नहीं रहेगा?
सबसे पहले तो अफ़ीम इस्तेमाल करना कैसा, इस पर जवाब दिया जाए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्लु मुस्करिन व मुफ्तिरिन हराम, कि हर मुफ्तिर जो फुतूर डाल दे और मुस्किर जो नशा दे वो हराम है। तो इनको इस चीज़ का इस्तेमाल चाहे तबीयत ख़राब हो या सही हो, किसी भी हालत में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जो भी नशा करता है, नशा एक तो सेहत को गिराता है, दूसरा शरीयत मुताहरा के उसूलों को तोड़ता है, अल्लाह रसूल को नाराज़ करता है। इसलिए सबसे पहले तो मेरे भाई Ramzan की बरकत से तकलीफ़ बर्दाश्त कर लें और आप करके देखें, इंशाअल्लाह आपकी आदत छूट जाएगी। अब जो आपका सवाल के
रोज़ा रहेगा, मसलन वो सेंसेशन जो है वो उनको महसूस हो रही है, वो असरात महसूस हो रहे हैं, मसलन नशा उन्होंने किया तो उसकी फीलिंग्स आ रही हैं उनके अभी तक, वो नशा अभी तक चल रहा है और रोज़ा बंद हो चुका है, तो उस सूरत में रोज़ा कायम रहेगा या नहीं रहेगा?
अब इसमें तो ये है कि इनकी देखा जाए इसको जो शरई अहकाम हैं वो तो यही हैं कि नबी पाक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ए ईमान वालो, नमा नमाज के करीब जाने से बचो, ला तक़रबुस सलाता व अंतुम सुकारा, नमाज के करीब जाने से बचो अगर तुम नशे में हो, हालत नशा में हो तो नमाज, क्योंकि जब बंदा पढ़ता है तो फरिश्ते अपने मुंह उसके मुंह से लगा देते हैं, उसकी तिलावत से उनको सख्त अजियत होती है, तो इसलिए नमाज से मना किया गया।
ला तकरब ला तकरब अंतुम सुकारा, हालत नशा में। अच्छा,
जहाँ तक रोज़े की बात है तो बज़ाहिर तो यही मामला है कि रोज़ा हो जाएगा, क्योंकि रोज़े की हालत में कोई ऐसी चीज़ इस्तेमाल नहीं की गई इस बुनियाद पर। मगर ऐसी सूरत में रोज़ा रखना, मिसाल के तौर पर कोई हीरोइनची है, उसने जो है ना वो जनाब वो
सब ऑलमोस्ट सेम कैटेगरी है, नशे नशा नशा जो है उन पे तारी है और नशे की ही हालत है।
अच्छा मैं मैं असल में इतना करीब से ऐसा मामला देखा नहीं है, इसलिए मैं इसको सही समझ नहीं पा रहा हूँ, मगर मैं जो शरीयत के उसूल हैं उसे बयान करता हुआ चलूँ।
जी हाँ जी हाँ।
मिसाल के तौर पर कोई शख्स है, हीरोइनची है, और उसने जो है ना वो सहरी की और उसके बाद हीरोइन पी और जनाब वो फिर मुर्गा बन गया है जी, जो जहाज़ बन गया कि जनाब वो मेरा रोज़ा हो गया। अब वो उठा ही मगरिब में, तो उसका रोज़ा होगा कि नहीं होगा? तो भाई वो बज़ाहिर तो जो है वो उसने कुछ नहीं खाया, कुछ नहीं पिया, जिमा नहीं किया। इस उसूल को अगर देखें तो रोज़ा है, मगर आप देखें कि वो कैसा रोज़ा रख रहा है, जो अल्लाह को राज़ी करने वाला है या उसको नाराज़ करने वाला है। रब तो ये फरमाता है कि नमाज के करीब भी नहीं जाओ, रोज़े के भी करीब नहीं जाना। किसी अल्लाह को राज़ी करने वाले काम करने के लिए पहले उसे नाराज करने वाला काम करना। मतलब मैं अल्लाह को राज़ी कर रहा हूं और नशा कर रहा हूं, तो वो अल्लाह को राज़ी कहां कर रहा है? वो तो अल्लाह को मजीद नाराज कर रहा है। ऐसे शख्स को चाहिए कि अगर मोमिन है, तकलीफ बर्दाश्त करे अल्लाह की रिजा की खातिर, इंशाअल्लाह ये बद आदत भी छूट जाएगी, रोजा भी हो जाएगा।